इस करोना महामारी में सब अपनी मन की व्यथा और मजदूरों का दर्थ अपने लफजों में पीरों के फेस्बूक इंस्टाग्राम पे पोस्ट कह रहे हैं तो मैंने एक कुछ पंक्तिया देखी जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं प्राची मिश्रा की तो मैं अपनी आवाज शायना शबनम अपनी आवाज में आपको ये पंक्ति सुनाना चाहते हूँ मैं निकला था घर जाने को अब बचा नहीं कुछ खाने को रोटी की खोज में आया था अब रोटी की खोज में जाता हूँ अब कोई नहीं सुनता मेरी मैं आतुर हूँ बड़ा सुनाने को मैं निकला था घर जाने को मैं छोड़ छाड़ सब कुछ अपना आया था बुन्ने सुन्दर सपना एक बहतर कल की आस में था रोटी कपड़े की तालाश में था ये नजर लगी किसकी हम को अपना आसू बचे बहाने को मैं निकला था घर जाने को जिन सडको को कभी बनाया था अब उनको ही हमनाप रहे अपने रक्त की बूंद बूंद से अपने पदचिन्हों को छाप रहे तूटी चपल और फूटी किसमत मैली गठरी मैली गठरी धरकन सीरी सब कुछ भी अब कुछ भी ना बचा दिखाने को मैं निकला हूँ घर जाने को मैं कभी न उनका हिस्सा था मैं कभी न उनका हिस्सा था मैं बस दो पल का किस्सा था सब से सबने मुझसे मूँ मोल लिया मरने को सडक पर छोड दिया मुनिया अब बहुत पिलकती है रवी की किरने भी चुबती है अंगार बिच्छे ये रस्ते हैं जिवन अब कितने सस्ते हैं अब जख्म बचे हैं दिखाने को मैं निकला था घर जाने को कुछ बोलो कुछ बोलो उजले कुरते वालो कुछ बोलो उजले कुरते वालो क्या नजर नहीं कुछ आता है यह गाजगिरी है बस मुझ पर तुम्हारा क्या जाता है फिर कहना मत वापिस आने को मैं निकला हूँ घर जाने को